पहला अपडेट नथिंग से है। ऐप जिसका नाम iMessage है, जिसे हाल ही में नथिंग द्वारा प्ले स्टोर पर रिलीज किया गया था, लेकिन कुछ प्रिवेसी कंसर्न के कारण इसे तुरंत प्ले स्टोर से हटा दिया गया है। मुख्य प्रिवेसी कंसर्न ये है कि मैसेजेस एनक्रिप्टेड नहीं थे।
थे।
दूसरा अपडेट OnePlus की ओर से है। OnePlus अपना नया फ़ोन OnePlus 12 4 दिसंबर 2023 को चाइना में लॉन्च कर रहा है। तीसरा अपडेट अलास्का एयरलाइंस से है। अब आप अलास्का एयरलाइंस में इन फ्लाइट परचेस के लिए Apple pay का उपयोग कर सकते हैं। चौथा अपडेट सोनी की ओर से है। सोनी ने अल्फा 6700 कैमरा भारत में लॉन्च कर दिया है। पांचवा अपडेट विंडोज से है। विंडोज ने विंडोज 10 और विंडोज 11 के लिए कोपायलट रिलीज कर दिया है। आप अपने विंडोज को अपडेट करके कोपायलट इस्तेमाल कर सकते हैं। छठा अपडेट OnePlus से है। OnePlus ने अपना AI music studio launch किया है। अब आप इस स्टूडियो का यूज़ म्यूजिक बनाने के लिए कर सकते हैं और एक प्रतियोगिता में भी भाग ले सकते हैं जो केवल OnePlus users के लिए है। अधिक जानकारी के लिए आप वेबसाइट पर जा सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। सातवां अपडेट OpenAI से है, जो चैट जीपीटी की मूल कंपनी है। OpenAI बोर्ड ने OpenAI के सीईओ सैम ऑल्टमैन को निकाल दिया है और अब सैम ऑल्टमैन माइक्रोसॉफ्ट में शामिल हो गए हैं। आठवां अपडेट भी OpenAI की ओर से है। OpenAI ने एमेट शेयर को कंपनी का नया सीईओ चुना है। नौवां अपडेट बीइंग सर्च इंजन की ओर से है। बीइंग सर्च रिजल्ट में आपको एआई कैप्शंस देखने को मिलेंगे। दसवां अपडेट सैमसंग की ओर से है। Samsung galaxy S24 series 17 जनवरी 2024 को लॉन्च हो रही है।